नमस्कार। कबूल है, कबूल है, कबूल है कहकर अपनी ही बहनों से निकाह करने वाले मस्त करवंशी नर कुछ दिनों तक तो अपनी इन बहनों को ही बीवी स्वरूपा मानकर दबाकर पेलते हैं, परंतु जैसे ही इन मादाओं की कसी हुई झोपड़ियां निरंतर पड़ने वाले भीषण लठाघातों के कारण ढीली होकर बिखरने लगती हैं, तो ये मस्त करवंशी नर खुदाई की किताब के अनुसार हलाल मानी जाने वाली अपनी इन बीवी स्वरूप बहनों को तलाक तलाक कहकर जब चाहें हराम घोषित कर देते हैं। अपने शोहर स्वरूप भाई द्वारा तीन तलाक कहकर सदा के लिए त्याग दी जाने वाली कोई भी मस्त करवंशिनी मादा यदि अपनी हराम घोषित की जा चुकी झोपड़ी को पुनः हलाल घोषित करवाना चाहती है तो उसे महामादर खोद नीच मस्तकरकृत आसमानी खुदाई की किताब के नियमानुसार हलाला नामक विशेष खुदाई प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। हलाला की इस मस्तकरकालीन परंपरा के अनुसार अपनी झोपड़ी को पुनः हलाल घोषित करवाने की इच्छुक एक तलाक पीड़ित मस्त करवंशिनी मादा को कुछ दिन के लिए किसी भी मुल्ले, मौलाना, मौलवी अथवा विशेष परिस्थितियों में किसी सामान्य नर की लाठी को अपनी हराम घोषित की जा चुकी झोपड़ी में प्रक्षालित करना होता है। हलाला की कुछ दिन की इस प्रक्रिया के पूर्ण होने के उपरांत संबंधित मादा की झोपड़ी को पुनः खुदाई हेतु उपयुक्त मानकर उसे हलाल घोषित कर दिया जाता है। अर्थात यदि हलाला की परिभाषा को सरल भाषा में कहा जाए तो हम कह सकते हैं कि हलाला मस्तखरवादी खुदाई की वो मस्तखरकालीन सुन्नत अर्थात परंपरा है कि जिसमें एक तलाक पीड़ित मादा की हराम झोपड़ी की किसी मुल्ले मौलाना की लाठी से पूरी सर्विस एवं ओवरहॉलिंग करवाकर उसे पुनः खुदाई के लिए हलाल बनाया जाता है। इसी हलाला की प्रक्रिया के विषय में आपको विस्तार पूर्वक अवगत करवाने के उद्देश्य से हमारी टीम फुद्दुद्दीन का गंडल सुलेमानी आज पाकिस्तान की एक ऐसी मस्त करवंशिनी मादा के पास पहुंचा है जो कि पिछले कुछ ही वर्षों में कई बार अपना हलाला करवा चुकी है, परंतु अनेकों बार हलाला करवा चुकी इस मादा की झोपड़ी को हर बार हराम मानकर तिरस्कृत कर दिया जाता है।
पहला शोहर छोड़ गया, दूसरे ने छोड़ दिया, तीसरे ने किस तरह से?
वो मेरे खाविंद ने जो है ना इसके साथ हलाला करवा दिया था।
दूसरे खाविंद ने।
दूसरे खाविंद।
साथ शकीला मौजूद है। शकीला की तीन शादियां हुई हैं। पहले शौहर ने सिर्फ इस वजह से छोड़ा कि वो नशा किया करता था, वो इसके अखराजात पूरे नहीं कर सकता था। दूसरे शौहर ने इसको इसलिए छोड़ा, वो किसी और को पसंद किया करता था। उसने एक और लड़के से राब्ता किया और कहा कि तुम इससे शादी कर लो, मैं उससे शादी करना चाहता हूं, तुम इसके साथ रह लो। दोनों ने मिलकर ये डिस्कस किया और प्लान किया कि हम इस तरह से मामला तय पा लेते हैं। शकीला से बाकी मामला जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन बदकिस्मती से मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहता हूं और इस तरह के मामलात इसी मुल्क पाकिस्तान में हो रहे हैं। शकीला इस वक्त प्रेग्नेंट है।
इनके तीसरे शौहर ने सिर्फ इस वजह से इनको अभी तक छोड़ रखा है कि वो कह रहा है कि ये मेरा बच्चा नहीं है, पैदा होने वाला बच्चा मेरा नहीं है, तुम्हारा ताल्लुक किसी नाजायज़ शख्स के साथ होगा, तुम्हारा ताल्लुक किसी और के साथ होगा और ये बच्चा भी उसी का है। जबकि जो तीसरा शौहर है वो इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है और फिर इसकी तसावीर पे लव और प्यार, इश्क, अल्लाह, रसूल इस तरह की कैप्शन दे रखी हैं। सारे मामलात इनसे जानते हैं। शकीला, बताइएगा कि पहला शौहर छोड़ गया, दूसरे ने छोड़ दिया, तीसरे ने किस तरह से ब्लैकमेल करना शुरू किया और छोड़कर क्यों गया?
तीसरे ने जो है ना पहले नंबर पे तो दूसरे ने जो जब निकाह करवाया था, निकाहनामा उसके है ही नहीं है पास। तो मैंने कहा कि आप निकाहनामा दें मुझे, तो जब मर्ज़ी आप मेरे घर से मुझे लेके जा सकते हैं, मतलब कि मैं फिर आप अपने वालिदैन को राज़ी कर लूँगी।
तीसरी शादी की किस तरह से थी?
वो मेरे खावंद ने जो है ना इसके साथ हलाला करवा दिया था।
दूसरे खावंद ने?
दूसरे खावंद ने खुद तलाक दे दी थी और हलाला करवा दिया। तो हलाले का कोई सबूत नहीं है, निकाहनामा होता है ना, निकाह करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन मुझे उसने मारा पीटा, चार पाँच दिन भूखा रखा, प्यासा रखा। उसके बाद में उसने जो ना नशा वगैरह दिया था, मुझे तो पता ही नहीं है, बस अंगूठे लगे हुए थे। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास निकाहनामा है।
क्या उम्र है तीसरे शौहर की?
उसकी पच्चीस साल, छब्बीस। मैं
आपकी बरहना तसावीर क्यों बनाई थी इसने?
तस्वीरें मेरी तभी बना ली थी जब उन्होंने मैं मैं अपने शौहर के पास थी, इमरान के पास, तभी तो वो तस्वीरें और नंबर जो है ना उन्होंने मोहल्ले में दिया, तभी जाकर जो है ना फिर मेरे अब्बू और भाई नाराज़ हो गए मुझसे।
अच्छा।
तो मोहल्ले
आपके माँ बाप ने भी आपको कत्ल करने की कोशिश की?
मेरे वालिदैन नाराज़ हुए थे बस, तो उन्होंने कहा कि इस तरह तुम्हें नहीं था करना चाहिए, जैसे हमारी इज़्ज़त को उछाल रही हो, हमारा सर ज़ाहिर है कि मैं बेटी हूँ उनकी, मैं इज़्ज़त हूँ उनकी, मैं सब कुछ हूँ। तो इस तरह मेरे वालिद साहब जो है ना वो तो नमाजी परहेज़ी बंदे हैं, तो इन्होंने हर जगह पे मेरी बदनामी की है। अब भी मुझे कभी फ़ाशा बोलते हैं, कभी कुछ बोलते हैं, कभी कुछ। मैं पाँच वक्त नमाज़ पढ़ती हूँ, कुरान पर हिफ्ज़ किया हुआ है, तो तजमर तफसीर के साथ। इसके अलावा
कितना अरसा हो गया था तीसरे शौहर के साथ रहते हुए?
ये सात मंथ हुए हैं अब हमें निकाह। पहले मार्च में निकाह हुआ था, इसने पहली पहले महीने का लिखवाया। उसके बाद में जो मेरा सर सब सर्टिफिकेट भी नहीं बना था, वो जो होता है ना तलाकनामे का मौसा सर्टिफिकेट, वो भी नहीं बना था। तो इसने वकील को पता नहीं कितने पैसे दिए कितने नहीं दिए, तो उस वकील ने हमारा निकाह जो मौसा सर्टिफिकेट के बगैर ही पढ़ा दिया। तो जब समर अब्बास का है, तो वो शादी के बाद ही हुआ है।
आपके पेट में बच्चा किसका है? वो क्यों नहीं मान रहा?
तीन महीने बाद मैं प्रेग्नेंट हुई हूँ, तो वो बस इसलिए नहीं मान रहा कि उसके वालिदैन कहते हैं कि इसे इतना ज़्यादा बदनाम करो इसके वालिदैन को, इसको कि ये खुद ही कुश खुदकुशी करके मर जाए या फिर कहीं भाग जाए या मतलब कि।
क्या समर के माँ बाप पसंद नहीं करते आपको?
हाँ जी, वो उनका प्लान था कि इसके साथ बस निकाह करो और जो इसको डीएनए जब होने के लिए गए थे तब इसने मेरे साथ निकाह किया।
अच्छा। आपने समर को हवालात में भी बंद करवाया था।
हाँ जी।
किस बुनियाद पे उसकी दोबारा से सुलह हुई थी आपके साथ?
हलाले हलाले की जो दरख्वास्त पहले दी थी ना, जिसका मेरा कुछ नहीं था बना, पुलिस वालों ने भी कुछ नहीं था किया, उस दरख्वास्त पे हुई थी कि हलाला इसने किया हुआ, ये तो इसका शौहर है। लेकिन मैं बयान देना चाहती थी कि ये हलाले का सबूत दिखाए कि इसके पास निकाहनामा किधर है, क्योंकि मैं भी यही चाहती थी कि अपने वालिदैन के पास जाए और मेरे दो बच्चे हैं, मैं इसके बराबर की नहीं हूँ, मैं इससे कतन नहीं करना चाहती थी शादी।
जब वो आपके साथ इज़दवाजी ताल्लुक में था, मियाँ मियाँ बीवी का जो ताल्लुक होता है उसमें था, तब फिर क्यों इल्ज़ाम दे रहा है आपको कि ये बच्चा मेरा नहीं है?
जी। बस वो खर्चा नहीं था देता और अपने वालिदैन से बाहर जाके बात करता था, मेरे सामने एक दिन उसने बात नहीं की ना।
अभी क्या चाहती हैं आप?
मैं ये चाहती हूँ कि मेरे बच्चे सेफ रहें, अगर कुछ भी किया तो इन्होंने करना है। मुझे ले गए थे इधर, ये जो साधो की है ना, इस इस तरफ ले गए थे, उस दो घंटे मुझे बांध रखा। मैंने कहा ठीक है, मैं अपना केस वापस लेती हूँ, तो मैं आपके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहूँगी।
मैं यहाँ पे अल्फाज किस तरह से बोलूँ, मेरे पास कोई जुमला नहीं है। हर मर्द झूठा है, हर औरत झूठी है। कौन ख़राब है, कौन गंदा है, कौन क्या कर रहा है, कौन गलत कर रहा है, मुझे समझ नहीं आ रही कि मुआशरे में चल क्या रहा है। एक शख्स आपको पसंद करता है, फिर धोखा दे देता है, फिर छोड़ देता है, उसको नाजायज़ बच्चे का नाम दे देता है जो पैदा होने वाला होता है। बीवी का ताल्लुक किसी के साथ है, शौहर का ताल्लुक किसी के साथ है, कोई किसी से शादी करना चाहता है। ये क्या, ये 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 इसको मुआशरा कहते हैं?
पाकिस्तानी मस्त खरवंशी पशुओं के इस चलचित्र को देखने के उपरांत अपने मन में उठने वाले मानवीय भावों को आप सुंदर शब्दों की सहायता से संदेश पट्टिका पर अवश्य प्रेषित करें। मस्त खरवंशी पशु समाज से संबंधित इसी प्रकार की रोचक, मनोरंजक एवं ज्ञानवर्धक सूचनाओं हेतु आप अपने दूसरे चैनल Topi d Tok से भी अवश्य जुड़ें। Topi d Tok channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। अपने इस चैनल को और अधिक स्थिरता, दृढ़ता और व्यापकता प्रदान करने हेतु सक्षम सदस्य सहयोग भी अवश्य करें। इस चलचित्र को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले चलचित्र में, तब तक के लिए सबको बम बम।